Good morning students, you are listening to Neelam and now we are going to learn our 12th class 6th chapter International Organization. So students, International Organization, it is very important chapter regarding to your exam because यहाँ से काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हैं आपका एक लॉन्ग क्वेश्चन बनने के लिए। सो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर और वैसे भी जो अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम हैं उनके रिगार्डिंग भी ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। So let's start our topic international organisation. क्या है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन? एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो वर्क करती है for whole over the world, not for a particular country. It's work for whole over the world for peace, growth, development and humanity. Now next point arise, why we need international organisations. ऐसी क्या सर्कमस्टेंसेस रहे जिनकी वजह से हमें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाने की जरूरत पड़ी। So take our first point, helpful to stop wars and establish law and order. ये हेल्प करता है वॉर्स को स्टॉप करने के लिए। जैसे कि हमने अपनी हिस्ट्री में पढ़ा है कि हमारी हिस्ट्री में टू वर्ल्ड वॉर हुए, first world war and second world war. ये जो वॉर हैं कभी भी बेनिफिशियल नहीं रहते हैं ह्यूमैनिटी के लिए, ये लोट्स ऑफ डिस्ट्रक्शन लेकर आते हैं। सो इनको रोकना बहुत जरूरी था और इनको रोकने के लिए इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की जरूरत महसूस हुई। Next point, protection of human rights. पहले जो गवर्नमेंट्स थी उनका ध्यान था सिर्फ वॉर्स की तरफ और उनका ध्यान था न्यूक्लियर वेपन्स की तरफ। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस बनाई गई ताकि जो सरकारें हैं, गवर्नमेंट्स हैं, वो ध्यान दे ह्यूमैनिटी की तरफ, ह्यूमन राइट्स की तरफ। Now next point is helpful in solving the problems like global warming, epidemics, any crisis. जैसे कि क्राइसिस आ जाते हैं मानवता के ऊपर, एपिडेमिक्स आ जाते हैं, जैसे कि अब कोरोना वायरस है, इन सब बीमारियों को, महामारियों को रोकने के लिए भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस वर्क करती हैं। ग्लोबल वार्मिंग भी एक टॉपिक है जिस पर वर्क कर रहा है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इनको रोकने के लिए। नेक्स्ट आता है helpful in protecting liberty and rights. हमारी जो आज़ादी है वो ज़रूरी है, हमारे राइट्स का प्रोटेक्शन भी बहुत ज़रूरी है। हमारी मतलब यहाँ है हर कंट्री की, हर कंट्री की अपनी सॉवरेनिटी होती है और उनकी एक फ्रीडम होती है। सो उनको केयर करने के लिए भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस बनाई गई कि एक कंट्री दूसरे देश, दूसरी कंट्री पर विदाउट एनी रीजन अटैक ना करे और अगर सोल्व होता है डिस्कशन के थ्रू तो उनको सोल्व किया जाए, अटैक ना किया जाए। नेक्स्ट आता है point, helpful in social, economic and cultural development of the world. World को जरूरी है डेवलपमेंट हर रिगार्डिंग से, जैसे कि social development, economic development and cultural development. So international organisations work करती हैं इन सब के ऊपर। नेक्स्ट आता है It develop cooperation among the nations. ये जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है ये सपोर्ट करती हैं इंटरनेशनल कोऑपरेशन को। कोऑपरेशन होगा तो पूरा वर्ल्ड, पूरी ह्यूमैनिटी विकास करेगी, डेवलपमेंट करेगी। Now establishment of UNO, United Nation Organization. सबसे पहले तो यूएनओ की स्थापना एकदम से नहीं हुई, इसके पीछे काफी इवेंट्स रहे जिनको हम पहले डिस्कस करेंगे। सो, हम स्टार्ट करते हैं वर्ल्ड वॉर फर्स्ट से। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुआ during 1914 to 1918। Lots of destruction हुआ and 20 million near about people मारे गए। सो, जो बुद्धिजीवी वर्ग था उनके अकॉर्डिंग इन वॉर्स को स्टॉप करने के लिए, इन युद्धों को रोकने के लिए एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन की जरूरत थी जो कि इन पर रोक लगा सके। सो, 1919 में लीग ऑफ नेशंस की स्थापना की गई, जिसके कि 28 फाउंडिंग मेंबर्स थे, जिसका कि लीग ऑफ नेशन का फर्स्ट मोटिव ही यही था कि वॉर्स को रोका जाए, किसी भी तरीके से रोका जाए। अगर कोई डिस्प्यूट है, कोई कन्फ्लिक्ट है, उसको रोका जाए डिस्कशन के थ्रू, अटैक ना किया जाए। But as we all know about its biggest failure, ये फेल रहा। It could not stop war, ये वॉर नहीं कर सक, ये वॉर को नहीं रोक सका। और इसका रिजल्ट क्या रहा? Second world war, second world war हुआ, 72 मिलियन पीपल मारे गए। और जैसे कि सबको पता है, सबसे बुरी घटना जो हमारे हिस्ट्री में हुई, यूएसए ने हिरोशिमा, नागासाकी, जापान के जो, जो दो राज्य थे, वहां पर न्यूक्लियर वेपन से अटैक किया। यस, 72 मिलियन पीपल मारे गए और पूरा वर्ल्ड सहम गया इस अटैक से जो यूएसए ने जापान पर किया। एंड सबको पता है कि after second world war two super power जो पूरे वर्ल्ड में उभर कर सामने आई वो थी यूएसए एंड यूएसएसआर। काफी समय तक इनमें कोल्ड वॉर चला, जो कि हर समय पूरे वर्ल्ड को यूं लगता था कि अब जो है थर्ड वर्ल्ड वॉर होने को है, third world war is going to start. इस नए इंटरनेशनल ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए एक नए इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की बहुत ज़रूरत महसूस की गई और इसका रिजल्ट रहा इस्टेब्लिशमेंट ऑफ यूएनओ, यानी कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना, जो कि इस्टेब्लिश हुआ 24 अक्टूबर 1945 को। उस समय 51 मेंबर्स ने यूनाइटेड नेशन के चार्टर पर साइन किए, but at present there are, there are 193 members in United Nation Organizations. क्या ऑब्जेक्टिव्स रहे यूएनओ के? सो फर्स्ट रहा to save succeeding generations for the scourge of war. War की मार से, युद्धों की मार से जो आने वाली जनरेशन है उनको बचाना, ये यूएनओ का फ़र्स्ट मोटिव रहा। क्योंकि युद्धों की जो जो असहनीय मार थी युद्धों की, उसको भूल नहीं पा रहा था पूरा वर्ल्ड। सो फ़र्स्ट मोटिव ही यही था कि जो जनरेशन है उसको युद्धों की मार से बचाया जा सके। And number two, to reaffirm faith in the fundamental human rights. In wars की, की तरफ़ से ध्यान हटाकर जो फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स हैं इनकी, इनमें विश्वास किया जाए, ह्यूमन की प्रोग्रेस की तरफ़ ध्यान दिया जाए। Second was that. And third is to establish justice and respect for the international obligations. जो इंटरनेशनल ओब्लिगेशंस हैं, जो वैश्विक स्तर पर कर्तव्य हैं, उनके लिए जस्टिस रखा जाए, उनको रिस्पेक्ट दी जाए। क्या है इंटरनेशनल ओब्लिगेशंस? ह्यूमैनिटी का विकास करना, हर साइड से मानवता की अच्छाई के लिए काम करना, इन बातों की तरफ़ ध्यान दिया जाए। Number four, to promote social progress and better standard of life. Social progress की तरफ़ ध्यान दिया जाए, ह्यूमन के स्टैंडर्ड ऑफ़ लाइफ को बढ़ाया जाए। अगर इंसान युद्धों की तरफ़ ही ध्यान देगा तो वो सोशल स्टेटस की तरफ़ ध्यान ही नहीं दे पाएगा। सो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया। Next, promote international cooperation. Cooperation बहुत जरूरी है between sorry among different different nations. So cooperation को बढ़ाने के लिए भी यूएनओ की स्थापना की गई ताकि जो है पूरा वर्ल्ड ह्यूमैनिटी डेवलपमेंट कर सके। Now come to next point and that is structure of UNO, यानी कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर क्या है। तो हम डिस्कस कर रहे हैं कि इसकी सिक्स बॉडीज हैं, इसके सिक्स पार्ट हैं। First is General Assembly, second is Security Council, third is Secretariat and fourth is Trusteeship Council and fifth is Economic and Social Council and sixth is International Court of Justice. So these are six bodies of UNO जो कि काम कर रहे हैं यूएनओ के लिए। तो हम अब हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे इनकी कॉन्सेप्ट को लेकर, इनकी कंपोजिशन को लेकर, इनके फंक्शंस को लेकर कि ये जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हैं, बॉडीज हैं यूएनओ की, ये किस तरीके से वर्क करती हैं। Okay, so we will meet in next video.